Hello everyone, welcome to G-Centeri का और इस lecture से हम लोग स्टार्ट करेंगे Maximum Power Transfer Theorem यह theorem बहुत ज़्यादा important है, gate में हर साल यहाँ से question आता ही आता है और मैंने पिछल lecture में आपको बताया था कि अगर आपको Thevenin's Nortons और मैं कहूं कि Thevenin's theorem ही अगर अच्छे सा आती है तो Maximum Power Transfer Theorem के numerical 80% फिनिश हो जाएंगे अब सबसे बड़ा question कि सर यह Maximum Power Transfer Theorem का utility किया है किसी चीज का utility होगा तभी तो पढ़ रहे हैं हम लोग तो जैसे Thevenin's Nortons को बताया था कि यह theorem क्यों पढ़ रहे है ultimately जो हमारा network है उसको simplify करने के लिए बट यह theorem simplify तो करती करती है बट साथ में इसमें क्या लगा हुआ है Maximum Power Transfer जब भी हम लोग source से लगा के load तक Maximum Power Transfer flow करेंगे तब इस theorem को हम लोग याद करेंगे तो चलिए theorem के बारे में थोड़ी देर बात बताऊँगा क्योंकि बहुत ही important parameter है Maximum Power क्योंकि हर कोई क्या चाता है कि Maximum आप अभी preparation कर रहे हैं तो आप चाते हैं कि मैं जितना मेहनत कर रहा हूँ उससे ज़्यादा से ज़्यादा result आए Maximum number आए है ना आप चाते हैं गेट का exam जो 100 number का होता है उसमें चाहते हैं कि आप maximum से ज़्यादा से ज़्यादा नंबर आए उतना अच्छा रहेगा तो हर जगे load end पर जो भी खड़ा है वो चाहता है कि maximum maximum मिले मुझे बट क्या maximum मिलने के साथ साथ other parameter को अगर हमें compromise करना पड़ा तो क्या वो feasible रहेगा है ना तो इन सब चीजों के बारे में आपको बताता हूँ कि जब भी हम कोई चीज as a design engineer बात करें ना हम लोग सोचे कि we are a design engineer अगर हम लोग design engineer जैसा बात करें तो हमारे पास हमेशा दो parameter बहुत मतलब बोल सकते कि दो parameter पे हमें बहुत ज़्यान रखना पड़ता है बहुत carefully कोई भी चीज या कोई भी जिस सपोस करें सिलिंग फेन या transformer या mobile या कोई भी कोई भी gadget कोई भी electrical या electronics gadget अगर हम लोग design कर रहे हैं तो हमेशा हमें दो parameter पे बहुत ज़्यादा careful और क्या बूल सकते हैं हम लोग कि careful तो रहना ही रहना है साथ में हमें optimum output लाना है ठीक है तो कौन से दो parameter जल्दी से में बात करता हूँ थियोरम के बारे में बात करेंगे थोड़ी से स्टोरी सुनाता हूँ मैं आपको तो आपको इसका importance पता चलेगा दो parameter as a design engineer है ना as a design engineer आपके पास हमेशा दो parameter रहेंगे जिनका आपको ध्यान में रखना है पहला चीज़ तो maximum power पी मेक्स कर दो इसको है ना maximum power किसी device को बनाते time पे आप चाहते हैं कि जो load end पे मतलब कि customer असल में है ना उसको maximum power मिले और एक parameter होता है maximum efficiency maximum efficiency आप चाहते हैं कि जो load end पे customer है उसको maximum efficiency मिले तो इन दोनो parameter का आपको balance तरीके से ध्यान रखना होता है अब आपको बहुत सारे लोगों को ये बात समझ में नहीं आ रही होगी तो मैं कि story से आपको ये दोनों बाते समझाने की कोशिश करता हूँ ठीके सपोस करिए कि अगर आपको एक mobile खरीदना है ना एक mobile खरीदना है आप mobile खरीदने के लिए शौप पे जाएंगे शौप पे जाते हैं तो जो वहाँ पर salesperson होता है चाहे शोरूम पे जाएं जाहें मॉल में जाएं कहीं पर भी एक mobile की दुकान हो तो उसमें बढ़िया स एक salesperson होता है जो आपको दिखाता है sir मैं I help you तो आप बताएंगे हां मुझे mobile चाहिए तो सबसे पहला question वह क्या पूछता है कि sir आपका budget क्या है किस range में दिखा दू mobile क्योंकि उसके पास तो 10,000 से लगा कि 50,000 तक mobile होंगे ठीक है तो सबसे पहले वह आपका budget पूछेगा उ दिखो sir इस वाले mobile में इतना storage है इतना इसका RAM है इतना ये सारा चीज़े speed speed बताएगा इस वाले mobile में ये इस से ये भेतर है comparison करवा रहा है वो आपको mobile में तो वो storage के बारे में बतादेगा उसके screen के बारे में बतादेगा उसके बोल सकते हैं हम लोग RAM के बारे में इसको जब charge करोगे तो इतना भी लाएगा इसको जब charge करोगे तो इतना भी लाएगा ये वाली बात बुलता है क्या नहीं बुलता है आप में से बहुत सारे लोग बुल रहे होंगे sir mobile खरीटने गए तो electricity bill क्यों ही पूछेंगे तो क्यों नहीं पूछ रहे हो आप उसका reason यह है कि जब भी mobile purchase करेंगे हम लोग है ना जब भी mobile purchase करेंगे तो उसका जो power होता है उसका जो power होता है ठीक है उसका जो power होता है वो milli watt में होता है और आपका घर में जो energy meter है वो क्या calculate करता है energy calculate करता है energy का मतलब है power into time और power चुकि milli watt में है तो sir milli watt की तो हम चिंता ही नहीं कर आता है कि ये वाला particular mobile आपका 3 unit खाएगा ये ये 5 unit खाएगा ये ज्यादा भी लाएगा कम आएगा ठीक है तो ये बात तो रही कि जो भी salesperson रहेगा mobile खरीदते टाइम पे या आप mobile खरीदने जा रहे हो तो जो mobile बेशते टाइम पे जो salesperson रहेगा वो ना तो आपको बिजली की बिल की बात करेगा और ना आप पूछोगे ठीक है चलो case number 2 लेते हैं suppose करो उसी mobile की दुकान पर आप है और आपके सामने दो पीस है है ना दो mobile है mobile number 1 और mobile number 2 ठीक है दो पीस उसने दिखा दी उसने ये बोला कि sir ये latest में आयोए दो पीस है इन दोनों में मैं आपको comparison बता दे ठीक है तो पहला mobile उसने दिखाया और बोला कि sir इसको दिन में 24 hours में दो बार charge करना पड़ेगा two times क्या करना पड़ेगा इसको charge करना पड़ेगा ठीक है बट इसमें गान बाकी इसकी जितने भी feature बहुत outstanding है बहुत अच्छे से गाना सुनाई देगा सब कुछ अच्छे से च ज्यादा नहीं रखते हैं और mobile number two है इसमें sir इसको जो charge करना है ये three days में आपको charge करना है three days में one time one time इसको charge करना पड़ेगा one time charge three days में बट ठीक है आप खुश हो गए कि यार तीन दिन चलेगा ये कोई दिक्कत नहीं तीन दिन में एक बार charge करना है बट sales person बोलता है कि sir इस सुनाई देंगे ना उसमें थोड़ा सा hissing sound रहेगा है ना sound problem थोड़ा सा हम बोल सकते हैं कि audio problem बोल सकते not sound problem audio problem audio problem audio problem रहेगा थोड़ा सा तो आप कौन सा mobile purchase करना चाहेंगे कीमत बहुत ज़्यादा difference नहीं है लगबग लगग सिमिलर प्राइज है ठीक है बस difference कि आ रहा है charging का तो आपको एक सेकेंड से भी कम समय लगेगा decide करने में कि कौन सा mobile खरीदना है पुराने टाइम के जो आईफोन हुआ करते थे अब तो शायद मेरे ख्याल से बेटरी पर काफी अच्छा work किया है एपल ने बट पुराने जो आईफोन हुआ करते थे 678 वाले तो वहां पर प sound quality, audio quality बागी सारे features का importance है तो आपको दो मिनिट भी नहीं लगागा है decide करने में कि सर मैं तो ये वाला purchase करूँगा ठीक है दो बार charge कर लेंगे और क्यों आपको इतने confident है क्योंकि charge करने में पैसा नहीं लग रहा है क्योंकि आपका जो power है power consumption है वो milli watt में है ठीक है milli watt में है इ ठीक है audio problem मतलब आपको अच्छे से गाले सुनाई देने का मतलब क्या impedance matching impedance matching हो रही है मतलब आप बात करें जब आप amplifier वगरा सब पढ़ोगे तो इसका मतलब है कि maximum power आपका आ रहा है इस वज़े से sound problem नहीं होती है impedance matching maximum power flow होना तो ये सारे के सारे features है audio system के ठीक है तो इसका मतल रहतनी क्योंकि आपका electricity bill जादा नहीं आएगा ठीक है electricity bill नहीं आएगा तो maximum power अब मैं आपको एक चीज बताता हूं कि maximum power maximum power जब draw करते हैं suppose करो आप maximum power draw कर रहे हैं उस time पे जो efficiency हो जाती है वो 50% रह जाती है efficiency क्या हो जाती है उस time पे 50% 50% efficiency का मतलब है कि 50% क्या हो गए losses हो गए losses हो गए 50% तो आप bother होंगे कि इस losses के लिए नहीं क्योंकि सर milli watt में power है तो losses हो जाना दीजिए कितना ही loss हो जाएगा बट हमें तो गाना अच्छे से सुनाए देना चाहिए maximum power flow कराओ हना maximum power flow कराओ कोई दिक्कत नहीं है क्योंकि losses 50% ठीक है milli watt power यह power बड़ा नहीं है तो इस वज़े से जब भी मैं बोलूँगा कि EC background है ना electronics background जो कि क्या कहलाता है less than less than बोल सकते हम लोग less than 25 volt less than 25 volt हना 25 volt से कम मतलब कि EC और electrical क्या हो जाएगा electrical branch हो जाएगी आपकी greater than sorry electrical branch हो जाएगी आपकी more than 25 more than 25 25 वोल्ट से उपर आपक्या हो जाएगा ठीक है अब इसमें अलग-अलग बेटरिया होती है ना 5 volt की भी होती है 10 volt की 15 volt की 20 volt की 25 वोल्ट की अलग-अलग बेटरियों अलग-अलग voltage level में बात कर रहे हैं तो electronics में हमेशा क्या होता है 25 वोल्ट के बाद हम लोग electrical में जम कर जाते हैं ठीक है चली तो यहां यह वाला example समझ माया फिर आप क्या करते हैं मोबाइल खरीद लिया आपने कोई दिक्कत नी maximum power losses की चिंता नहीं करी फिर आप दूसरी अगली दुकान पर गये जब वो तो उन्होंने जाते से ही आप अगर नहीं गये हो तो ऐसे रेंडम ली चले जाना तो उसके फीचर बाद में बताएगा पहले तो यह पूछाया कितने टन का चाहिए कितने वाटेज का है ना टन को वाटेज में कर लेना ठीक है तो इसका मत हो रहेगा आपका वह रहेगा किलो वाट में वावर रहेगा यहाँ पे किलो वाट है न यहाई तेल रहेगा यहाहां पर मुली था 10 name स्टार रेटिंग का मतलब क्या है जितने जादस्टार बढ़ते जाते हैं विजली का बिल उतना कम आता है एसी खरीदना कोई बड़ी बात नहीं है एसी को मेंटेंड करना बहुत बड़ी तो इसका मतलब है कि एसी की जब दुकान पे जा रहे हो तो उसको डिजाइन करते टाइम पे सबसे ज़्यादा फोकस किया गया है क्योंकि देखो यहां पे क्या है किलो वर्ट पावर है तो जो सेल्स परसन होगा सारा सारा फोकस क्या करेगा क्योंकि electricity bill का मतलब है electricity bill का मतलब है वो किस पे फोकस कर रहा है efficiency पे कितना efficient है कितना efficient है आपका AC इस बात पर 3 star 4 star 5 star rating के उपर बात कर रहा है क्यों क्योंकि अगर वो यहां पर maximum power की बात करेगा तो उस case में क्या हो जाएगा 50% loss हो जाएगा मतलब kilowatt 1 kilowatt है तो आदा kilowatt तो पाव पर क्या हो गया loss में चले गया तो यहां पर AC जब design हो रहा है जिसका kilowatt power है उस time पर उसका focus किस पर रहेगा maximum efficiency पर ठीक है maximum power पर कता ही नहीं रहेगा समझ में आया आपको तो इसका मतलब है कि maximum power और मेगजिन इसलिए जब transformer वगेरा हम लोग पढ़ते हैं na transformer के designs वगेरा तो maximum efficiency के मैंने बहुत सारे numerical कर रहा है है ना g-centric application पर जाना machine के अंदर machine में बहुत सारे कोशस मैंने maximum efficiency पर कर रहा है और यह story में वहाँ पर भी सुनाता हूं क्योंकि वह वहां के लिए भी जरूरी है तो हम लोग क्या करेंगे जब भी kilowatt power या power rating higher power rating में जाएंगे तो हमारा जब design परला अब थोड़ी दर के लिए में conclude करता हूं कि मानलो एक engineer है जिसको दो चीज़े design करने है mobile design करना और एक AC design करना है तो जब mobile design करते टाइम पर उसका पूरा focus किस पर हैगा maximum power पर हैगा audio system वगेरा में पूरा maximum power वगेरा सब use होता है तो उसका पूरा focus कर रहेगा maximum power पर हैग कि कैसे इसको efficient बनाए energy efficient बनाए इसका बिजली का बिल कैसे कम से कम आए इस वज़े से उसका focus किस पर है maximum power पर नहीं रहेगा उसका रहेगा maximum efficiency पर हैगा तो आप में सब बहुत सारे लोगों का doubt होगा सर maximum power पर जब focus नहीं रहेगा तो फिर यह कैसे चलेगा क्योंकि customer को तो maximum power भी चाहिए ना तो मैं एक चीज बताता हूँ तो यहाँ पर जब design जो अपना product design करेगा वो इस चीज का ध्यान रहेगा कि maximum efficiency ड्रॉ करते time पे power output भी जो है वो balance तरीके सर है ऐसा नहीं कि power बहुत ही कम हो जाए output power तो कुछ न कुछ तो रहना चाहिए ना तो इसका मतलब है कि तो वो एक compromising state लेगा जहाँ पर efficiency भी अच्छी हो और power भी अच्छा हो बट efficiency को ज़्यादा priority देगा बट यहाँ पर यहाँ पर क्या होगा यहाँ पर वो maximum power पावर को ही ज़्यादा priority देगा ठीक है समझ माया तो आपके अलग-अलग design engineer के लिए बड़ा challenge होता है cost effective बनाना च लेके आये थे तो उसमें क्या हुआ कि सस्ती तो थी बट customer ने शुरुआत में तो बहुत ज्यादा रुजान दिखाया बट over the time उस गाड़ी के प्रती रुजान कम हो गया क्योंकि वो उस price segment में बहुत अच्छी नहीं बनाई गाड़ी है ना अभी भी लोग सड़कों पर द मार्केट मतलब ही कस्टमर नॉर्मल पीपल के लिए कस्टमर के लिए अगर फिजीबल नहीं है तो फिर वो लंबे टाइम तक नहीं चल पाएगा तो डिजाइन इंजिनर के दिमाग में सिर्फ बेस्ट नहीं बनाना बेस्ट के साथ साथ उसको एक ऐसी compromising state पर बनाना है जह काम हो जाता है ठीक है चलता रहता है क्योंकि 20-25-30,000-40,000 बिगाड़ने की जरूत नहीं है एपल लेते हैं बट उतने ज्यादा जो मिडिल क्लास सेक्षन है वो एपल वगेरा नहीं लेता वो रेड में 10-12-15,000 वही फीचर हमें मिल रहे हैं जिससे काम हो जा रहा है तो इस आप से डिसाइड होता है maximum power या फिर maximum efficiency ठीक है मजाया हुआ इस पूरे discussion में ठीक है तो इसका मतलब है कि यह maximum efficiency कोन बात करता है electrical student और EC student किसकी बात करते है maximum power की इस वज़े से इसके जो application maximum power transfer theorem के जो application भी है वो सबसे ज़्यादा कहां पे है सबसे ज़्यादा EC में ही है इसका मतलब एक audio system और audio system amplifier वगेरा सब पढ़ते है न impedance matching वगेरा यह सब impedance matching है concept आप analog electronics में भी पढ़ोगे impedance matching ठीक है तो यह सब चीजों में use होगा और transformer तो क्या है एक जेब में रख लो transformer इतना बड़ा भी हो सकता है और आपके घर के बड़े साइच जितना भी transformer पॉसीबल है तो यहाँ पर impedance matching वगेरा में चोट जोट एफर ट्रांसफोर्मर होते है न है तो यह application ने audio system और impedance matching में ने दो application लिख दी बहुत सारे धेरो application EC में मिल जाएंगे चलो अब statement देख लेते हैं कि आप इसका क्या करेंगे हम लोग post-mortem करेंगे मतलब कि किस तरीके से calculate किया जाता maximum power AC और DC दोनों circuit में वो देखेंगे ठीक है तो यह रहा statement इस अप्लिकेबल है अगर लोड वेरियेबल नहीं है तो उसे अप्लिकेबल नहीं है तो उस case में हम क्या करेंगे आपका जो source है source का जो resistance या impedance है वो कम से कम रखें ठीक है यह वाली बाते अभी थोड़ी दिर में सब कुछ समझ मा जाएगे अब देखिए आगे बढ़ने से पहले मा आपको बता देता हूँ कि किस तरीके हम लोग इस theorem को चलाने वाले हैं आपको यह theorem मैंने दोनों section में बताऊंगा standard case discuss करा दूँगा एक model cases जो होते न वो discuss करा दूँगा उसमें मैं यहाँ पर DC के दो case ले लूँगा और AC के चार case ले लूँगा ठीक है DC और AC दोनों में discuss करेंगे यहाँ पर मैं दो cases में case number one और case number two दो case discuss कराऊंगा DC में और चार case discuss कराऊंगा case number one, two, three, four चार case discuss कराऊंगा मैं AC में तो यह model question हो जाएंगे कि किस तरीके से अलग-अलग load देखिए क्योंकि load आपका क्या है variable suppose करो यह हमारा source है और यहाँ पे कुछ भी होगा यहाँ पर resistance होगा तो DC, देखो DC में तो क्या होगा दोनों जगे resistance ही होगा तो कोई दिक्कत नहीं है बट AC में क्या हो सकता है यहाँ पे resistance भी हो सकता है यहाँ पे RS प्लस J XS भी हो सकता है इधर की साइड में यह RS है इधर में एक बार load भी हो सकता है उसके बाद RL प्लस J XS भी हो सकता है तो इसमें अलग-अलग variation हो सकते है कभी हो सकता resistance वेरी करे कभी reactance vary करे, कभी पूरा impedance vary करे तो इसका मतलब है कि यहाँ पर अलग-अलग cases बन सकते हैं तो इसी यह जो अलग-अलग variations है ना, यही variations AC में 4 case बन जाएंगे और DC में 2 case बन जाएंगे अभी मैं case discuss करूँगा तो automatic सब कुछ समझ मा जाएगा तो आदे घंटे का theory और सुन लीजिए उसके बाद सारी picture आपको clear हो जाएगी और यह वाली बात जो है बने बताईए कि efficiency 50% हो जाती है इसको भी आगे जाके मैं proof कराऊँगा, कि जब आप maximum power draw करते हो तो efficiency से हमें sacrifice करना पड़ेगा, ठीक है चलिए start करते हैं, one by one पहले DC के case discuss करेंगे उसके बाद AC के case discuss करेंगे तो चलिए तो चलिए देखते हैं DC में देखेंगे हैं ना सबसे पहले, DC में case number first है कि load is variable मतलब यहाँ पर एक voltage source है उसका internal resistance गीवन है RS, S मतलब की source का resistance है, ठीक है, और यह हमारा load लगा हुआ, असल में यहाँ से आप बोल सकते हैं कि that is our load resistance अब आपको क्या करना है यहाँ पर देखेंगे कि यह RL की कौनसी value होना चाहिए जिस पे आपका maximum power flow होगा ठीक है, तो चलिए फटा-फट इसका derivation कर देते हैं, छोटा सा derivation है तो यहाँ पर हम यह बोलेंगे कि मान लीजिए current I travel कर रहा है current I travel कर रहा है ठीक है, और यहाँ पर जो current होगा थोड़ी दर के लिए जो power है, PL load power, यह क्या है load power, इसके load के across हम power अगर लिखें, तो यहाँ पर I square RL, ऐसा लिख सकते हैं बिल्कुल लिख सकते हैं अभी हमें RL की, RL क्या है variable है, तो RL की वो value लानी है, जिस पे power क्या हो, maximum हो ठीक है, तो वो RL की value यहाँ put कर देंगे, then हमारा power क्या आ जाएगा maximum हो जाएगा, ठीक है, तो similarly लिखें यहाँ पर, की current क्या है current अगर देखें, तो current कितना हो जाएगा, V S divided by RL plus R S, यह हो जाएगा हमारा current अब मैं क्या करता हूँ इस current को यहाँ पर put कर देता हूँ थाड़ा, इस current को कहां पूट कर देता हूँ इस जगे पर put कर देता हो तो यहाँ पर जो PL होगा वो कितना हो जाएगा VS square VS square divided by RS plus RL का Polisquare into RL अब हमें क्या चाहिए Maximum power चाहिए सारी चीज़े क्यों कर रहे हैं हम लोग Maximum power के लिए तो हम चाहते है maximum power और आपको पता है कि variable क्या है यहाँ पर load resistance variable है तो यहाँ पर आपने mathematics में maximum minimum पढ़ा होगा तो अगर हमें maximum चाहिए value तो पहले देखेंगे यह जो भी PL है जो भी function है तो यहाँ पर अभी function कुन सा है power का PL इसको किसके respect में differentiate करेंगे first differentiation जो variable है मतलब variable क्या है यहाँ पर load resistance इसको differentiate करके equal to क्या put कर देंगे zero put कर देंगे इसको zero put कर देंगे तो यहाँ से हमें RL की value मिल जाएगी जिसके उपर maximum power आ रहा है ठीक है चलो फटा फट differentiation कर देंगे तो यह हमारा क्या है division rule है division rule में क्या होता है इसको में छोटा कर देतना हो थोटा सा ठीक है अब देखना division rule में क्या हो जाएगा division rule में pl equal to differentiation drl ठीक है अब देखेगा vs को मैं common ले लेता हूँ बाहर ठीक है अब पूरा अंदर की side में चलेगा अब यहाँ पर देखेगा division rule लग जाएगा differentiation का division rule क्या होता है कि आपका नीचे वाला जो होता वो महमान होता है तो rs प्लस rl का whole square as it is रहेगा और इस rl का differentiation क्या हो जाएगा rl के respect में 1 हो जाएगा ठीक है ऐसे हम लोग याद करते थे जब हम differentiation वागेरा पड़ते थे तो confusion हो जाता तक पहले किसका करना है इसका करना है ठीक है तो घर का काम मतलब कि आप किसका differentiation होगा अब differentiation इस वाले का जो महमान था पहले दिन महमान जैसे as it is बने रहे अब अगले दिन इससे काम कराएंगे क्या हो जाएगा इसका differentiation 2 into 2 into rs प्लस rl ठीक है 2 into rs प्लस rl और फिर उसका करोगे तो ये तो 0 हो जाएगा then rl का क्या हो जाएगा 1 तो 1 का कोई मतलब नहीं है और divided by ये जो महमान थे इनका क्या हो जाएगा एक बार square हो जाएगा मतलब एक बार और whole square हो जाएगा और ये bracket close ठीक है समझ मैं आगो ना महमान वाला चीज तो बहुत सारे लोग भूल गया होंगे differentiation को तो मैंने याद दिलाने के लिए किया है अब इसको 0 put कर देंगे equal to 0 put कर देंगे ति क्या हो जाएगा ये वाले denominator तो 0 में चली जाएगा है ना इसको मैं उठा के ऐसे कर देता हूँ ओ ओ ओ ओ ओ पुरा अगड़ पढ़ हो जाएगा देख है चलो रहने दो इसको equal to 0 put कर देंगे ये वाली टम 0 हो जाएगी वीएस भी 0 हो जाएगा तो सिर्फ बचेगा क्या आपका Rs प्लस RL का whole square minus 2 times of ये उस side में चले जाएगा है ना equal to में तो 2RL और यह हो जाएगा RS प्लस RL ठीक है तो यहाँ पर हम क्या cancel out कर देंगे यह एक times पूरा cancel हो जाएगा यह square है न यह दो बार लिख सकते हैं एक बार cancel हो जाएगा उसके बार क्या हो जाएगा यह हो जाएगा RS प्लस RL equal to 2RL ठीक है तो यह RL उदर जाएगा तो 2 में से एक गया तो RS equal to RL यह यह कहें RL equal to इसको RL equal to ऐसा बोल सकने कि RL equal to RS RL equal to RS तो यह है हमारी condition ठीक है RL की value किसके बराबर होई RL की value RS के बराबर है तब आपको क्या हो रहा है maximum power transfer हो रहा है ठीक है तो इसका मतलब है कि अगर हमें maximum power निकालना है तो यह RL की अगर कोई value पूचे था हम क्या बोलेंगे source resistance के बराबर मतलब RS, RL और RS है ना क्या बोल सकते है RL equal to RS is the condition for maximum power transfer यह condition आईए maximum minimum ऐसे ही करते थे पहले हम लोग condition निकालते थे जिस पर maximum आ रहा है तो यह condition आ गए अब इस condition को RL equal to RS की जगे put करके इसके cross power निकाल दोगे मतलब यही PL जो power निकले मतलब RL की जगे RS put कर दोगे अब तो अब जो power निकलेगा वही आपका क्या रहेगा maximum power रहेगा ठीक है अब यह तो model question था मैं धीरे धीरे जब numerical कराऊंगा तब आपको पूर प्रॉपर clarity रहेगी ठीक है चलिए तो यह रहा हमारा case number 1 similarly DC का case number 2 क्या है कि suppose कर यह source is variable source variable हो जाए और load क्या हो जाए fix हो जाए तो उस time पर हम क्या करेंगे उस time पर हम क्या करेंगे कि RS को minimum से minimum choose करना है तो हम क्या करेंगे choose choose minimum as minimum as possible as minimum as minimum as possible as minimum as possible ठीक है जितना minimum हो सकता उसको minimum choose करेंगे ताकि ज़्यादा से ज़्यादा current travel करें और ज़्यादा ज़्यादा पावर रहे ठीक है ध्यान रखना जब source आपका variable हो तो यह आपको क्या करना है minimum choose करना है ठीक है और theoretically क्या बोल सकते है इसकी value theoretically मतलब कि यहां से कुछ भी नहीं है इसका मतलब 0 ohm क्या है हमारा theoretically तो इसका मतलब है कि theoretically अगर देखें क्योंकि practically 0 तो हो नहीं सकता क्योंकि कुछ नहीं कुछ voltage का practical source का internal resistance तो रहेगा रहेगा तो theoretically हम यह बोल सकते है कि theoretically ठीक है यह answer क्या दिया है मैंने theoretically हम rs equal to 0 हम बोल सकते है for maximum for maximum power ठीक है for p max समझ भाया तो यह dc के दो cases थे दोनों case को मैंने discuss करा दिया है अब चलते हम लोग ac के cases पे तो आप आपको पता तो चल गया किस तरीके से हमें जो रूप रेखा है किस तरीके से maximum power निकालना वो already आपको पता चल गया current निकालेंगे current को फिर उसमें put करेंगे first definition करेंगे और वहां से condition draw होगी तो हम लोग condition ही देखें क्योंकि एक बार condition आगे उसके आद में maximum power निकालना बड़ा आसान है ठीक है तो हम लोग किस पर focus करेंगे condition पर focus करेंगे ठीक है चलिए तो अब हमारा condition देखें है AC में पहला case यहाँ पर आपको दे रखा है यह हमारा source voltage यह हमारा source impedance RS प्लस J axis प्लस लिया है मतलब inductive nature is का ठीक है और यहाँ पर क्या है load is variable यह जो load resistance लगा हुआ है यह आपका क्या है variable तो चलो आप maximum power कैसे निकालते हैं वो देखें तो यहाँ पर सबसे पहले हम क्या करेंग है कि जो power है power लिख देते तो power क्या हो जाएगा पी एल इकवल टू आई स्क्वेर यह current है आई आई स्क्वेर इंटू आरे है ना इसमें जाने वाला अब इस RL की value लिया हो maximum power के लिए और यहाँ पूट कर दोगे तो power maximum मिल जाएगा तो हम दो देखते हैं कि यहाँ पर क्या होगा current क्या हो जाएगा current हो जाएगा आपका Vs divided by है ना यह पूरा तो हम यह बोल सकते का RS प्लस RL प्लस J XS ठीक है तो Vs divided by यहाँ पर क्या हो जाएगा magnitude इसका RS प्लस RL का whole square प्लस XS का whole square अब इसको यहाँ पे हम लोग put कर देते हैं इसको जब यहाँ put कर देंगे तो कितना हो जाएगा PL equal to Vs का whole square divided by यह under root का square होगा तो under root हट जाएगा तो यहाँ पे RS प्लस RL का whole square प्लस XS का whole square into RL फिर क्या करेंगे आप फिर हमें first differentiation करना है with respect to RL equal to क्या हो जाएगा 0 हो जाएगा ठीक है equal to 0 तो अब आप कर लेंगे नहीं तो चाहो तो मैं एक पहला करके दिखा देता हूँ बार बार अब डिफ्रेंशेशन नहीं करूँगा है ना एक बार और करके दिखा देता हूँ आपको बहुत सारे स्ट्वर्णिया पर confusion हो जाता है है ना डिफ्रेंशेशन क्या करेंगे dpl by d rl क्या करना हमें vs को तो भार रख दो completely उसके बाद यह पूरे के पूरे महमान है इनको as it is है ना rl का differentiation कर दो तो यह 1 हो जाएगा और महमान को as it is बिठा दो rs प्लस rl का whole square प्लस x then minus अगले दिन क्या करना महमान के साथ में ब्रत इंसाफ करवाने है ठीक है तो यहां पर rl को as it is रखो अब इसका differentiation करो देखो इसका तो क्या हो जाएगा zero हो जाएगा कि यह तो क्या है constant rl के respect में यह तो क्या है constant है इसका differentiation होगा तो इसका हो जाएगा two into rs plus rl ठीक है और फिर rl का करो है तो 1 हो जाएगा ठीक है यह हो जाएगा continue by but equal by इस पूरे महमान का स्क्वेरी लब RS प्लस RL का होल Isquare प्लस XS और इसका Holy Square ठीक है यह होगया differentiation अब इसको 0 कर देंगे इसको 0 कर देंगी तो क्या होजाएगी 0 होजाएगी यह vS square भी क्या हो 0 हो जाएगा तो ये दोनों term बचेगी इन दोनों terms को अगर मैं लिखूँ इसको और इसको तो यहाँ पर खोल देता हूँ इसको तो यह कितना हो जाएगा rs square यह काम करते हैं ना हाँ नहीं कटेगा नहीं rs square plus rl square plus 2 rs rl है ना a square plus b square plus 2ab है ना मोदी जी वाला 2ab नहीं real formula याद रखना ठीक है और plus xs का holy square equal to ये equal to को उस साइट जाएगा तो 2 rl rs plus 2 rl not plus minus आएगा ना एच्छा minus नहीं आएगा ना उस साइट में चले गया तो अल्रेडी plus का है तो यह हो जाएगा plus 2 rl का holy square ठीक है अब क्या cancel out हो रहा है यहां से cancel होने वाली चीजे है 2 rl rs cancel हो गया ठीक है और कुछ cancel हो रहा है क्या नहीं cancel हो रहा है तो इसका मतलब है कि यह हो जाएगा हमारा rs और rl अच्छा यह rl उस साइट में जाएगा तो 2 में से 1 rl चले जाएगा तो तो simply rl equal to कितना हो जाएगा है ना अंडर रूट अंडर रूट rs का square प्लस xs का square असल में यह क्या है impedance source impedance ही है तो हम यह बोल सकते हैं का rl equal to source impedance तो यह हो गया हमारा condition क्या हो गई हमारी condition हो गई याद रखना तो यह है rl की value दोनों एक ही बात है इसको मैं impedance के form में भी लिख सकतना हूँ इसका मतलब है कि जब भी कभी इस तरह का cases आएगा और rl variable रहा तो इस rl का maximum power flow होने के लिए rl की value कितनी हो जाएगी इस impedance के बाराबर मतलब जो source से उसका impedance magnitude निकाल लो magnitude of impedance निकाल दोगे और फिर उसको यहाँ पर इसकी जगे put कर देना तो जो power मिलेगा वो क्या मिल ठीक है समझ में आ गया यह चीज तो इस तरीके से हमारा रहा case number first AC का जहां पर load variable था ठीक है load resistance इस वेरिम मनलब load variable था यहां पर load resistance का एस इस रिजिस्टेंस ही है load यह पूरा का पूरा ठीक है चलिए case number second देखने case number second इस case में देखिए यहां पर क्या दिरखा है ध्यान से दे क्या लिया है कि load resistance variable है ना यहां पर दोनों दे रखा है बट मैंने यहां से क्या चूस किया है कि यह जो load resistance है वो variable है बाकी यह Excel fixed है सिर्फ जो impedance के अंदर जो resistance है वो variable है तो यह दोनों cases different है देखिए यहां पर सिर्फ resistance है जिसको हमने directly load बोला बट यहां पर क्या है resistance मतला RL load ह यहां पर RL load में सिर्फ resistance variable है समझ में आ गया ना चलो तो इसको कैसे करेंगे same procedure हम लोग I करेंगे I तो यहां पर power क्या हो जाएगा power हो जाएगा PL equal to क्योंकि active power तो इसी में जाएगा तो I not IL I current है ना I current का square into resistance RL ठीक है अब इस RL की value लेके आ जाएगे तो magnitude of current कितना हो जाएगा current आ जाएगा Vs divided by अब दीखें यहां पर क्या है real real अलग एक तरफ मतलब कि Rs प्लस RL का holy square प्लस यहां पर क्या हो जाएगा XL प्लस Xs का holy square ठीक है यही value वापस से यहां पर put करेंगे यहां पर put करने के बाद क्या करेंगे हम लोग हना कर लोगे न पूरा करने की जरूत नहीं है तो यहां पर put करेंगे उसके बाद DPL by D variable क्या है resistance equal to 0 करेंगे तो आपको एक value मिलेगी मैं directly लिख रहा हूँ तो RL आपका आ जाएगा RL equal to under root Rs square प्लस XL प्लस Xs का whole square ठीक है XL प्लस Xs का whole square ठीक है XL प्लस Xs का whole square तो यह रही आपकी condition जिस पे maximum power flow होगा जिस पे maximum power flow होगा अब आप मेंसे बहुत सारे लोगों का doubt हो कि sir अगर यहां पर capacitance हुआ तो यहां पर minus आ जाएगा तो उस case में आप देखो minus ले भी लोगे जिसका जो square होगा तो आपका again क्या हो जाएगा positive आ जाएगा ठीक है ऐसे मैं question कराऊंगा कि यहां पर capacitance हा बोटा variation आएगा तो वह आप question के through सारी सारी चीज़े पता कर लेंगे ठीक है तो यहां पर आपको क्या करना है जब भी इस तरीके हालात आ जाए इधर भी impedance इधर भी impedance तो resistance RL equal to क्या हो जाएगा RS square इस resistance का square और दोनों आपके reactances add हो जाएगे और उसका square हो जाएगा ठीक है स positive था उसकी जगे फिर आप क्या आजाएगा negative आजाएगा मतलब मैं इसको इस तरीके से लिख दो नहीं तो confusion हो जाएगा या एक काम करो ठीक ऐसे भी ठीक है Excel प्लस XS Excel यहां पर क्या आजाएगा सपोस्कोर यह minus 3 है चलो अभी ज्यादा दिमांग मत लगाओ question करेंगे सब तो क्या होगा यह सारी चीज़े question के तुरू clear हो जाएगा अभी आप standard cases को ध्यान में रखिए ठीक है चलिए third case देख लेता फटा फट इसका third case है load reactance variable होगा तो क्या होगा load reactance मतलब इस बार यह Excel variable है तो same वापस से PL क्या करेंगे हम लोग I square into RL और यहां पर जो current है उसका magnitude कितना हो जाएगा Vs divided by same Rs plus RL का whole square ठीक है प्लस XL plus Xs का whole square ठीक है वापस से put कर देंगे differentiation कर देंगे DPL by इस बार differential में गलती मत कर देंगे variable क्या है Excel तो इस बार आपका variable क्या है Excel equal to 0 तो यहां पर यह आ जाएगा कि Excel equal to minus of Xs मतलब जो भी Xs है उसका Excel क्या हो जाएगा minus sign of Xs की value मतलब जो Xs है reactance source reactance है उसमें minus लगा देना तो यह आपका आ जाएगा क्या load reactance का value ठीक है ध्यान रखना तो यह इस case में क्या हो जाएगा जब load reactance variable है तब आप क्या बोलेंगे Excel equal to minus Xs अब आप तमेंसे बहुत सारे लोग सोच रहे होगे सर अगर यहां पर यह इस तरीका का variation हो और यहां सिर्फ resistance हो तब क्या होगा तो यह already में जो question वगेरा सब ले लिया हूँ जितने भी variety के question जितने भी variety के आपके doubt है सारे question के through solve हो जाएंगे ठीक है चलिए अब फोर्थ case देख लेते हैं फटाफट load impedance is variable इस बार क्या पूरा का पूरा जो load impedance है वही variable है मतलब यह ZL ही variable हो गया मतलब इस बार resistance और XL दोनों variable मतलब की मैं directly क्या बोल तो इस case में इस case में वही कहा नहीं चलेगी मैं directly लिख देतना हूँ ह 2i square into यहां चलेगा आरेल आरेल ही चलेगा है ना क्यों क्योंकि आपका जो active power होगा किसमे जाएगा सिर्फ और सिर्फ लोट रेजिस्टेंस में ही जाएगा ठीक है और current आपका find out similar current जैसे हम लोगों ने इधर find किये है current वेसा का वेसा current आपका यहां पर भी हो जाएगा ठीक है चलो इधर copy नहीं हो रहा है यहां पर current निकाल देते हैं तो current वेसा के वेसा हो जाएगा vs upon under root rl plus rs का whole square ठीक है plus xs plus xl का whole square ठीक है current वेसा ही निकलेगा उसके बाद आपका दिखो यहां पर क्या हो जाएगा अब आपको differentiation जो है differentiation वो किसके respect में करना है वो बता देता हूँ मैं आपको यह आपको differentiation आपको किसमें करना रहेगा excel के उसमें excel किसमें करना है और equal to zero करते ना मतलब पहले हम देखो z variable है इसका मतलब resistance और reactance दोनों variable है तो हम लोग पहले reactance variable करेंगे इससे तो already जो हम लोग पिछली बार लेके आये थे relation है ना यही relation आ जाएगा तो इससे यह आ जाएगा कि जो excel है वो आ जाएगा minus axis के बराबर ठीक है अब आप क्या करेंगे अब देखो इसके बाद का step बताये तो पूरा नहीं करूँगा मैं इसके बाद का step बहुत इंटरस्टिंग है अब वापस से आप क्या करेंगे जो करेंट निकालेंगे न करेंट उस यह जो करेंट निकाला है आपने यहां पर excel equal to excess put कर दो है ना excel equal to excess put कर देंगे तो यह reactance पूरा-पूरा cancel out हो जाएगा पूरा-पूरा यह हो जाएगा हमारा करेंट ठीक है करेंट हो गया अब समझ मारा ने क्या कर रहा हूं मैं excel के respect में एक बार मैं इसको डिफ्रेंशन किया यह condition को जब मैंने करेंट में लगा दिया दिन करेंट मेरा यह आया अब इस करेंट को वापस से दोबारा में किसमें पूट करूँगा इसमें पूट करूँगा दोबारा इसमें पूट करूँगा इस दोबारा पूट करने के बाद dpl by अब मैं इस rl resistance के reference में कर दूँगा है ना यहाँ पर पूट किया मैंने फिर dpl by d rl अब rl के respect में करूँगा तो यहाँ से मेरा क्या आएगा rl equal to rs आ जाएगा इसका मतलब है कि ultimately आपका क्या रहा कि zl के अगर मैं बात करूँग तो यहाँ पर rl plus j not j minus minus j axis हो गया ठीक है और zs क्या हो गया rs तो यह दोनों तो क्या हो गया आपके बराबर plus j axis ठीक है तो इसका मतलब है देखिएगा यहाँ पर कि यह दोनों तो बराबर है rl और rs बराबर है और यह एक दूसरे के क्या है minus sign है तो क्या हम ऐसा बोल सकते हैं कि जो zl है वो असल में complex conjugation of source impedance है complex conjugation का मतलब है कि imaginary part में जो भी उसका sign reverse हो जाएगा मतलब zl अगर हमें यहाँ इस case के लिए zl लिखना है तो कितना हो जाएगा rl minus j axis हो जाएगा मतलब यह source impedance था इसका complex conjugation क्योंकि real part तो क्या है से में imaginary का सिर्फ और सिर्फ क्या हो रहा है sign change हो रहा है ठीक है imaginary का क्या हो रहा है सिर्फ और सिर्फ sign change क्योंकि xl equal to क्या है minus xs है xl equal to क्या हुआ minus xs हुआ तो हम यह बोल सकते हैं यहाँ पर कि यह क्या है एक दुसरे का complex conjugation तो ऐसे case में जहाँ पे load impedance आपका variable है तो आप क्या बोलेंगे कि source impedance का वो क्या हो जाएगा complex conjugation हो जाएगा ठीक है इसको क्या बोलते हैं complex conjugation complex conjugation conjugation ठीक है तो यह बहुत सारे non-grade examination में theory question भी आ जाता है theoretically भी 4 option रहते हैं कि load impedance अगर variable है तो क्या रहेगा तो complex conjugation क्या होता है complex conjugation of source impedance ठीक है यह option में available होता है इसको tick करना होता है ठीक है तो इस तरीके से हमारे क्या हो गए AC के 4 cases भी खतम हो गए अब देखें बहुत सारे student को अभी doubt होंगे कि DC के 2 case देखें और AC के 4 case देखें अब इसका implementation case होगा numerical तो वो देखेंगे हम लोग अगले lecture में और अगले lecture में जो चार के दिसकस करें यह lecture में समझता हों कि आपको आधा ही समझ माया होगा क्योंकि अभी आपको यह clarity नहीं है कि सरी case क्यों कर रहे हैं क्या होगा क्या नहीं होगा हाँ maximum हमने mathematics में उसका यूज करके आप condition लेके आ रहे हूँ यह तो समझ माया रहा है वो condition put कर रहे हैं तो अब numerical में cases किस तरीके से implement होगे वो अगर आएगा तभी आपको proper तरीके से lecture digest होगा ठीक है तो अगले lecture में हम लोग purely numerical करेंगे क्योंकि इसकी theory लगबख लगबख finish होगई यह एका theoretical point और हुआ तो हुआ otherwise theory इसका finish होगया है next lecture से purely numerical देखेंगे जिससे आपको proper clarity आ जाएगी इस topic के बारे में ओके thank you